आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Everyone, question given है arteries are best defined as the vessels which, यानी आर्टरीज को बेस्ट हम किस तरीके से डिफाइन कर सकते हैं कि वो कौन सी वेसल्स होती है। ऑप्शन है carry blood from one visceral organ to another visceral organ, supply oxygenated blood to different organ, carry blood away from the heart to different organ, या break up into capillaries which reunite to form a vein. तो अगर हम बात करें आर्टरीज की, तो आर्टरीज को अगर हम सिंपल वे में समझें तो आर्टरीज क्या होती है, जो ऑक्सीजन रिच ब्लड होता है, मतलब ऑक्सीजनेटेड ब्लड जो होता है उसको हार्ट से अवे करती है, यानी हार्ट से कहाँ ले जाती है, टिश्यूज के पास लेके जाती है। यानी हम ये बोल सकते हैं कि वो क्या करेगी, carry blood away from heart to different organ. Tissues की अगर हम यहाँ बात करें तो किसकी हो रही है, ऑर्गन्स की बात हो रही है। ये हम सबसे सिंप्लीफाइड वे में आर्टरीज को डिफाइन करते हैं। अगर हम और भी आर्टरीज के फंक्शन देखें तो उसमें क्या आता है, जो आर्टरीज रहती है वो एक विस्क्रल ऑर्गन से अनादर विस्क्रल ऑर्गन तक क्या करती है, जो ब्लड है उसे पहुंचाती है। अब विस्क्रल ऑर्गन से हम क्या समझ सकते हैं, जो सॉफ्ट ऑर्गन होते हैं उन पे क्या करेगी, यानी अगर हम बात करें लीवर की तो क्या करेंगे, एक विस्क्रल ऑर्गन से दूसरे विस्क्रल ऑर्गन तक ब्लड को कैरी भी करती है। नेक्स्ट अगर हम देखें तो ये क्या कर रही है, ब्लड कैरी कर रही है जो कैसा है, ऑक्सीजन रिच है, यानी कैसा रहेगा, जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड सप्लाई करेगी। क्या करेगी, ऑक्सीजनेटेड ब्लड सप्लाई करेगी। ओके, और अगर फर्दर जब इनका काम जब पूरा हो जाता है तब ये क्या करती हैं, जो इनका ब्रेकडाउन हो जाता है किसमें, कैपिलरीज में, यानी जो छोटी छोटी कैपिलरीज में इनका ब्रेकडाउन हो जाता है और जो बाद में किसका फॉर्मेशन होता है, वेन्स का फॉर्मेशन होगा। तो अगर हम यहाँ पे अगर सबसे सिंपल वे में अगर सबसे पहले अगर हमें ये देखना हो कि आर्टरीज को हम सबसे सिंपल वे में कैसे डिफाइन कर सकते हैं, तो वो ये होता है कि carry blood away from the heart to different organ, यानी ऑप्शन नंबर जो सी है वो यहाँ पे हमारा टोटली करेक्ट ऑप्शन होगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।